मेरे साथ जोर से बोल लिये जरा दोनों हाथ उड़ा कर भारत मता की बारत मता की मंच पर उपस्तित मंच पर उपस्तित महमाहिम सुमान गूलाब चन कटारिया जी संसद मेरे साथ ही बाई सतनाम संदू जी केंद्रिय ग्रो सची अजय कुमार भल्ला जी निर्देशक आसुतना बिरो तपन डेका जी कुलजीत सिंग संदू जी जिनके अथक प्रयास के कारण आज योधना साकार हुई है ऐसी हमारी पूर्व संसद बेहन किरन जी किरन जी जर आगे आई एक बाद जोर से तालिब है ये किरन जी के लिए क्योंकि जब वो सांसत्ती सांसत्ती तब लगातार प्रयास कर रही थी ये प्रोजेक के लिए सुरू भी उनके समय में ही हुआ और मुझे आनन्द है कि आज जब उद्गाटन हो रहा है इसका फल मिल रहा है तब भी वो मंच पर उपस्तित है स्री राजी वर्मा जी स्री अनिंदिता मित्रा जी और आज इस समारो में आये हुए प्यारी भाई और बेनों आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार प्राम बाई और बेनो एक छोटा सा कारेक्रम है परन्तु मैं जानता हूँ एक लाग की आबादी के लिए ये बहुत नहतो पूर्ण कारेक्रम है पाणी हम सब के जीवन में प्राण होता है और पाणी के बगेर का जीवन असमदव है पानी जब दूसी तो जरूरी मात्रा में उपलब्द नहो तो जीवन में अनेक कतनाईया और रोगों का सामना करना पड़ता है इसलिए आज से ये पूरे क्षेत्र के लिए 24 गंटा 365 दिन सबसे आदूनिक फिल्टर प्लांट में फिल्टर किया हुआ पानी आप सबको मिलने की सुरूरात हो रही है इसलिए आप सभी को बहुत बहुत बदाई देते हैं चंदीगड में सुरू से हुई पानी, सिवर, स्टॉम वाटर इसकी सत पतिसत सुविधाएं बनाई गई थी परन्तु कोई भी सुविधा आप बनाते हैं कितने साल तक सुचारू रूप से चलते हैं आबादी बढ़ती जाती हैं, पाइपलाइने पुरानी होती हैं, पानी के गुनवत्ता कमजोर होती है तो फिल्ट्रेशन प्लांट को और अधुनिक बनाना पड़ता है, नई पाइपलाइने बढ़ानी पड़ती है और पानी की उपलब देता भी बढ़ानी पड़ती हैं इस सभी को ध्यान में रखते हुए इस छेत्र के लिए आज जो योजना का उद्गातन हुआ है 24 गंटा पानी आप सभी को उपलब दोगा मोबाईल में आज से बेहनों को एलाम लगाने की जरूत नहीं पड़ेगी जब भी आपको काम हो नल चालू कर दीजेगा पानी उपलब्द होगा कोई टेंकर नहीं होगा पहला मदला हो या चोथा मदला जरूरी प्रेसर के साथ मनी माजरा के पूरे क्षेत्र में एक लाख लोगों को पानी मिलने की आज से सुरूआत हो रही है लगबग 75 करोड इसके पीछे खर्चुआ है एक लाख से ज़्यादा आबादी को इसका फाइदा में बुलेगा और 855 एकड में फैली हुई ये वस्ती आबादी 22 किलोमीटर नई पाइपलाइन से अब 24 गंटा पानी की उपलबदिता होगी जब पानी 24 गंटा देना होता है तो साथावी के अंदरगाउं डिजववर बनाए पड़ते हैं यहाँ पर दो विशाल रिजववर बनाकर 24 गंटे की उपलबदिता सूनिस्चीत कर दिये हैं और स्मार्ट मिटर लगाने से लिकेज का खर्च भी अब आप पर नहीं आएगा घर में भी लिकेज है तो तुरंट आइडेंटिपाई हो जाएगा और VFD पंप्स लगा कर भी इसको प्रेसर ढंग से आए इस सारी वियवस्ताओं को किया है भाई और मैंनों जब मोदी जी 2014 में प्रधान मंत्री बने तब से ही इन्होंने स्मार्ट सिटी योधना को लागू करकर हमारे सेहरों को इसका जीवन स्तर को उठाने का प्रयास किया और सबसे पहली सेहरों की जो सूची घोसित की गई उसमें हमारा चंदीगर था और अब तक भारत सरकार चंदीगर में एक हजार करोड से ज्यादा केवल स्मार्ट सिटी प्रोजेक के तहट खर्च कर रही है और केवल सेहर नहीं जल जीवन मिशन के तहट पूरे देश के स्वच्च पानी हर नागरिक को उपलब्द हो हर घर के अंदर नल से जल पहुँचे इसका प्रबंद हो इसके लिए एक योदना मोदी जी अपनी दूसरी टम में लेकर आए और आज मैं कह सकता हूँ 15 करोड घरों में साथ साल के कम अंतर में 15 करोड घरों में पानी पहुचाने का काम पूरा हो गया है देश के 74,74 परसंट घरों में पीने का पानी स्वच उपलब्द हो गया है और आखरे देखें ये नल से जल योदना जल जीवन मिसन योदना सुरू होने के बाद डायरिया सबंदित मृत्यू में देश में 3 लाग की कमी आई है आप एक बाद समझे ये योजना के पहले डायरिया संबंदित मृत्यू चार लाग होते थे और अब उसमें 3 लाग की कमी आई है लगबग 15 करोड घरों में पानी पहुचा और 3 करोड कनेक्शन तो 2023 में दिये गए और मैं आपको विश्वास दिता हूँ मोदी 3 का कारेकाल समाप्त होने के पहले देश के हर घर में नल से स्वच्छ जल पहुचाने का प्रबंद प्रदान मंत्री पुरा कर चुके होंगे भाई और मैंनों जहां तक चंदीगड का सवाल है स्मार्ट सिटी कंसेप्ट के तहट चंदीगड को हमने सवालने का काम किया है पांच सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट करे हैं 20 एकर जमिन में घन कचरे को साप करने की वियोस्ता की है चंदीगड में इंटिग्रेटेड कमांड एंड कंट्रोल सेंटर स्थापित करकर ट्राफिक को हमने नियमित करने का काम किया है जिससे ट्राफिक के उलंगन के 40% केस कम हुए और घातक सडक हाथ्षों में 31% की कमी आई है भाई और बैनों मोदी जी ने चंदीगड के विकास के लिए ये 10 साल में टोटल 30,000 करोड का खर्च किया है 29,000 करोड इंफ्रास्ट्रक्टर के निर्मान में और 500 करोड रुपया रेलवे के विकास के लिए अलग से काम करने का योजना नरेंद्र मोदी जी लेकर आए है भाई और बैनों आज मैं जब यहां आया हूँ तब आप सभी को बताने चाहता हूँ ये 10 साल 2014 से 24 के 10 साल हमारे देश के विकास के इतियास में सुवन अक्सरों से अंकित होने वाले 10 साल है जीवन का कोई छेत्र ऐसा नहीं है जहां पर मोदी जी ने परिवर्तन लाने का प्रयास नहीं है ये 10 साल में राष्ट्र ने अनेक प्रकार की उपलब्दी हासिल की है चंद्र पर तिरंगा पहुँचाना हो सर्जिकल स्ट्राइक और एस्ट्राइक करकर मुहतोर जवाब हमारे दुस्वनों को देना हो या 13370 को समाप्त करकर कस्मीर को हमेशा भारत का हिस्सा बनाना हो चाहे राम मंदिर बनाना हो चाहे रोड का जाला बुनकर इंफ्रराश्ट्रक्चर खड़ा करना हो चाहे अंग्रे जोके जमाने रेलवे स्टेशन को नया बनाना हो हर क्षेत्र में विकास का एक नए नजरिये वाला अनुभव इस देश की जनता ने किया है स्टार्ट अप, डिजिटल इंडिया, अने प्रकार के इनिसेटिव ने भारत को आज दुनिया में मैनुफेक्चरिंग का हब बनाने का काम किया है और इसी का कारण है कि सतत तिसरी बार, साट साल के बाद सतत तिसरी बार देश की जनता ने मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाने का काम किया है और अन्डिया की पून बहुमत की सरकार बनाए नहीं साथ के दसक के पहली बार कोई एक व्यक्ति कोई एक संगठन कोई एक दलो का समो पून बहुमत के साथ फीर से प्रदान मंत्री बन रहा है एक प्रकार से देश की जनता ने मोदी जी के कामों पर थपा लगाने का काम किया है और मैं आपको विश्वास दिला कर जाता हूँ ये वीपक्स को जो चैंचे करनी है करने दिजे आप चिंता मत करिये 29 में भी NDA ही आएगा मोदी जी उनको लगता है कि कुछ सफलता मिलने से हम चुनाव जीत गए हैं उनको ये मालूम नहीं है कि इन चुनाव में कॉंग्रेस को जीतनी सिटे मिली उससे ज़्यादा सिटे बीजेपी इस चुनाव में जीती ये इनको मालूम नहीं है और उनके पूरे घटवंदन की टोटल जीतनी सिटे हैं अकेली NDA के एक ही दल बीजेपी की इन से ज़्यादा सिटे हैं मैं ए लोग जो अस्तीरता फैलाना चाहते हैं वो बार-बार कहते हैं कि ए सरकार चलने वाली नहीं मैं उनको एक विश्वास दिलाने आए उनको विपक्स के मित्रों को जन्ता को तो भरोसा है न के वले सरकार पांच साल पुरा करेगी अगली टंबी इसी सरकार की है विपक्स में बैठने की तैयारी रखना और धंग से ओपोजिशन में काम करने की बध्धती सिख लेना भाई और मैंनों जिस प्रकार से मोदी जिने हर क्षेत्र के अंदर एक बड़े विजन के साथ काम किया जब आजादी के 75 साल हुए तब कई बार इस देश ने 25 साल की आजादी का महुदसा भी मुनाया पचास साल का भी मुनाया मगर वो महज एक सरकारी कारेकरम बनकर रह गया जब 75 साल हुए मोदी जिने अमरूत महुदसाव से घर घर में जाकर देश बक्ती जगाने का काम किया और नकेवल देश बक्ती जगाई 130 करोड लोगों को देश के साथ सकारत मक उर्जा से जोडने का काम किया और आज पूरा देश 130 करोड लोग मोदी जी के नेत्रूत में ये अमरूत महुदसाव के कारेकरम से संकल्पवान हुए हैं कि 2047 में महान भारत की रचना होगी भारत विक्सीत राष्ट्र बनेगा और हर क्षेत्र में भारत दुनिया में नंबर वन होगा ऐसा भारत हम 2047 में बनाएंगे और ये 2047 तक की जो यात्रा है वो जनता के सयोग जनता के संकल्प के बगर नहीं हो से मैं आज भी अहवान करना चाहता हूँ चंदिगर के वास्यों का हमने लिया हुआ एक एक सूप संकल्प देश को विक्सित देश बनाने के रास्ते पर आगे बढ़ाता है एक बच्चा एक छोटा सा संकल्प लेता है कि मेरी ठाली में मैं जुठा अन नहीं छोड़ूँगा पूरे जिवन बर तो वो संकल्प देश को मजबूत करता है एक बच्चा अगर संकल्प करता है कि मैं हरोज माता पिता के पैर जुकर आसिरवाद लेकर ही स्कूल जाऊंगा तो वो संकल्प देश को मजबूत करता है एक व्यापारी अगर संकल्प करता है कि मैं टेक्स की चोरी जीवन में नहीं करूंगा तो वो संकल्प देश को मजबूत करता है एक नागरिक अगर संकल्प करता है कि मैं ट्राफिक के नियमों को कभी नहीं तोड़ूंगा तो वो संकल्प भी देश को मजबूत करता है और 130 करोड लोग एक कदम एक दिसा में आगे बढ़ते हैं तो देश 130 करोड कदम आगे बढ़ता है यही चमतकार है जो मूदी जी ने अब करकर दिखा है 130 करोड संकलफान लोग भारत को विक्सित भारत बनाने के लिए कटिबद है और आज इसके सैंकडों, हजारों, करोडों कामों की लड़ी में एक बहुत अच्छा काम चंदीगर यूटी में हुआ है एक लाख लोगों को जो हमारे सरीर का महतपुन हिस्सा पानी होता है वो सूद्ध पानी देने का उनको मैं आज यहां विश्वास दिला कर जाता हूँ आप विश्वास करिएगा किसी को मिन्रल वाटर लेने की जरूरत नहीं है यह पानी अपने आप में ही इतना सूद्ध है एक बहुत अच्छा प्रकलपाच सुरूआ है मैं महा महिम गुलाबचन जी को भी बहुत बढ़ाई देता हूँ प्रसासन को भी बहुत बढ़ाई देता हूँ और सबसे ज़्यादा आनंद गुलाबचन जी को इसलिए होगा क्योंकि वो ऐसे प्रदेश से आते हैं जहाँ पानी का मुल्य सबसे ज़्यादा होता है हमारा गुजरात और राजस्तान ऐसे प्रदेश हैं जिनोंने कई सालों का अकाल देखा है पानी का मुल्य हम लोग जानते हैं मगर आज यहाँ पर एक शेत्र के एक लाख लोगों को मैं मन से बहुत बहुत बढ़ाई देकर मेरी बात को समाप्त करता हूँ और विशेश कर माताओ बेहनों को बहुत बहुत बढ़ाई और सुपकामना है क्योंकि पानी जब गंदा होता है या कम होता है सबसे ज़्यादा परिसानी माताओ बेहनों की होती है आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई धन्यवाद